नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel the Trade Bull Official में। दोस्तों, इस video में हम ये डिस्कस करने वाले हैं कि Nifty 50 मंडे 21 मार्च को कहां पे कामकाज कर सकता है, मार्केट ने वीरवार कहां पर अपने लिए सपोर्ट और रेजिस्टेंस बनाई हुई है, और साथ ही साथ हम ये भी डिस्कस करेंगे कि आपके कॉल पुट के क्या टारगेट होंगे, मंडे के लिए क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए। बट उससे पहले ये डिस्कस कर सकते हैं कि इस बार की एक्सपायरी जो हमारी 17 मार्च को थी वो कैसी रही और क्या टारगेट्स हमारे अचीव हुए। तो दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं, डिस्कॉर्ड पर मैंने सुबह ही वीरवार को बता दिया था कि एक बहुत बड़ा गैप अप एक्सपेक्टेड है मार्केट के अंदर और उसके बाद मार्केट जो है साइडवेज जा सकती है, और वैसे ही हुआ। मार्केट ने हमें यहाँ पर तकरीबन 17,250 के आसपास एक बहुत बड़ा गैप अप दिया। इसके बाद मार्केट ने यहाँ पर ठीक यहाँ पर एक थोड़ा सा सेलिंग प्रेशर आया, एक प्रॉफिट बुकिंग आई, और प्रॉफिट बुकिंग आने के बाद मार्केट ने फिर वापस से अपना एक यहाँ पर हाई बनाया तकरीबन 17,287 के बाद। बस दोस्तों, इस रेंज के बाद 10 बजे के बाद सारा दिन सारा दिन मार्केट जो थी वो साइडवेज रही और सिर्फ यहाँ पे प्रीमियम की इरोजन हुई, प्रीमियम का डीके हुआ, बाकी मार्केट ने यहाँ पर किसी को कोई भी मौका नहीं दिया। तो दोस्तों, ऐसी साइडवेज मार्केट के अंदर हमेशा ट्रेडिंग को अवॉइड किया जाना चाहिए। बुधवार को भी यही हुआ था, मार्केट ने इतना बड़ा गैप अप दिया और गैप अप देने के बाद मार्केट ने दोबारा से एक साइडवेज मोमेंटम पकड़ लिया। तो दोस्तों, अगर आप ध्यान से देखेंगे, मार्केट एक पैटर्न, एक चैनल पे चल रही है, जो कि चैनल है ये कुछ इस तरीके से बनता हुआ। अब अगर आप देखेंगे इस चैनल के अंदर जो सिर्फ मूवमेंट है, इस बॉक्स के अंदर अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये जो बैंक निफ्टी है सिर्फ 60 पॉइंट के अंदर मूव कर रहा है और इससे ज़्यादा इसमें कोई भी मूवमेंट नहीं आ रही। अब सोमवार को फिर से एक्सपेक्टेड है कि मार्केट जो एक आपको बहुत बड़ा दोबारा से गैप अप दे और उम्मीद है कि मार्केट जो मंडे को तकरीबन यहाँ इस जोन में कहीं ना कहीं आपको ओपनिंग दे सकती है। और ये जोन कौन सी है? ये जोन है 17,440 से लेकर 17,480 तक की जोन। सो इस जोन में हो सकता है इस मंडे को आपको एक गैप अप ओपनिंग दिखने को मिले। अब दोस्तों, जैसे ही जब भी इतना बड़ा गैप अप ओपन होता है मार्केट के अंदर, तब उसके अंदर या तो मार्केट में दो चीज़ें होंगी, या तो एक आपका यहाँ पर गैप फिल करने आएगी मार्केट, या मार्केट साइडवेज हो जाएगी। तो आपको ध्यान रखना है इन दो चीज़ों का कि मार्केट जब तक इस लेवल को, ये जो मैंने मार्क किया ये बॉक्स, ये बॉक्स को जब तक मार्केट तोड़कर ऊपर ना निकले, ये कौन सा लेवल है? ये है तकरीबन 17,480। इस लेवल के ऊपर आप मार्केट निकलती है तो कॉल की पोजीशन में बैठ सकते हो। टारगेट आपके जो रहेंगे वो मैं यहाँ पे मार्क कर रहा हूँ। आपका पहला टारगेट रहेगा 17,520 का और दूसरा आपको टारगेट मिलेगा 17,560 का। ये दो टारगेट आप कॉल की पोजीशन के लिए बैठ सकते हो। ये रहा 17,520 और 17,560। अगर मार्केट आपको 17,480 के ऊपर निकलती हुई नजर आए, और अगर मार्केट हो सकता है गैप फिल करने आए, तो आपने पुट की पोजीशन में सिर्फ एक ही सिनेरियो में बैठना है, जब मार्केट ये लेवल 17,420 इस लेवल के नीचे निकलती हुई अगर आप जाती है तो ही सिर्फ पुट की पोजीशन में बैठेंगे और टारगेट्स जो आपकी रहेंगे वो रहेंगे 17,360 का और 17,325 का। बस ये दो ही टारगेट आप यहाँ पे पुट की पोजीशन में बैठोगे अगर मार्केट आपको 17,420 के बीच में नीचे जाती हुई नजर आए। और इस जोन के अंदर अगर मार्केट ने ट्रेड किया, गाइस ध्यान से सुनना, ये जो जोन होने वाली है ये कहीं ना कहीं वापस से साइडवेज हो सकती है, तो यहाँ पर आपको नो ट्रेड लेना है। वीरवार वाली गलती मत करना, अपने पैसे को बचा के रखना, कैपिटल को सेव करके रखना, अदरवाइज वापस से बड़ा लॉस करवा लोगे। तो इस चीज़ों को याद रखना कि आपको मंडे को अगर गैप अप होता है तो साइडवेज मार्केट जा सकती है। उस साइडवेज के टाइम पर आपको कोई ट्रेड नहीं लेना, और जब भी वो साइडवेज को तोड़ेगी, जिस भी डायरेक्शन में जाएगी उसी डायरेक्शन में हम ट्रेड लेंगे। लाइव स्ट्रीम को वॉच करते रहना, वहाँ पर मैं आपको साथ-साथ लाइव एनालिसिस देता रहता हूँ और वो आपके काफ़ी काम आ जाएंगे। तो दोस्तों मुझे आशा है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक का बटन ज़रूर दबाइएगा। यूट्यूब के चैनल को आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो हिट द सब्सक्राइब बटन, और डिस्कॉर्ड को प्लीज़ ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। वहाँ पर आफ्टर द मार्केट हम डिस्कशंस करते हैं और बहुत ही स्ट्रॉन्ग एक कम्युनिटी वहाँ पर हमारी बन रही है। तो जल्द ही मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते, थैंक यू, बाय बाय।